hello guys welcome to my channel so aaj हम नाने वाले हैं मेरी फेवरेट आपकी फेवरेट हम सब की फेवरेट मैंगी टू मिनिट्स मैंगी है लेकिन दो मिनिट में बंती नहीं है अब हम देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए सबसे पहले हमें चाहिए इसके लिए कुछ मसाले जिसको हम प्याज टमाटर हम यहां पे लेंगे पतला पतला लंबा लंबा काटावाट प्याज साथ में चौप टमाटर हरी मिर्ज को भी छोटा चौप करके स तो सबसे पहले हम अपनी कड़ाई में डालेंगे अमूल बटर जितना हम चाहें हम उतना अपने कॉर्डिंग डाल सकते हैं कोई स्पेसिफिक नहीं है कि हमें इतना ही डाला है ताकि यह तोड़ा सा डाला है ताकि तोड़ा टेस्ट रहा है वह अच्छा आते मैंगी का और अपने कुछ आप चाहो तो रिफाइंड ओइल दाचके हो एक चमच अधरवाइस नहीं तो आप थोड़ा सा घी डाल सकते हैं तो यहां पर मैंने डाला है इसमें घी अब हम इसको मिक्स करेंगे ताकि अच्छे से मेल्ट हो जाए और हमारे मसाले इसमें अच्छे से समान रेडी करते हैं साथ में अब हम डालेंगे इसमें हरी मिर्च यहां मैंने करीबन चार हरी मिर्च लिए आप चाहें तो अपने कॉर्डिंग ले सकते हैं तब तक हम इसको भूने का वेट करेंगे जैसे कि हलका सा लाइट कलर की हो जाए और यह सौफ्ट हो जाए तब त कि जैसे कि आप देख सकते हैं कि मिल्ची अब होने लग गई है तो अब हम इसमें अपने आगे का समान डालना शुरू करेंगे अब हम डालेंगे इसमें हमारा काटा हुआ प्याज जितना भी आपने काटा था आप वो सारा इसमें डाल सकते हैं और उसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे इसमें ताके मारा प्याज जो है वो इसमें ऑईल में आई मीन बटर में भुन जाएं अब जब तक हमारा प्याज भुनता है चलिए हम फटा फट से मैगी मसाला जो है वो अपने एक बाउल में डाल लेते हैं और यह हमारा मैगी मसाला रेडी है मितलब जो हमारा को पैकेट में मिलता है हमने वही डाला है इसमें हमारा प्याज जो है वो यहां अल्मोस्ट भुन चुका है अब हम इसमें डालेंगे हमारा टमाटर और हरा धनिया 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 तो हमारे यहां हर चीज में मस्ट होता है बिना धनिया के तो हमारे यहां को कोई चीज बनी नी सकती है तो हम तो मैगी भी धनिया डालेंगे इसको करेंगे हम बटर में अच्छे से मिक्स ताकि यह सॉफ्ट हो जाए अब टमाटर को सॉफ्ट करना है तो नमक तो डालना पड़ेगा तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें डालेंगे नमक अब मसाला मैगी है अब भी इंडियन तड़के में तो इंडियन मसाले तो बनते है अब हम डालेंगे इसमें धनिया और साथ में हल्दी और थोड़ी इसी लाल मिर्च यहां लाल मिर्च मैंने तीखी वली लिए तो आप चाहो तो इसमें देगी मिर्च भी यूज़ कर सकते हो जो की कलर के लिए होती है अब हम करेंगे इसको अच्छे से मिक्स ताकि मारे मसाले में जो है वो मिर्च मसाले लग जाएं अच्छे से अब हम डालेंगे इसमें हमारे आलू आप चाहो तो बॉई करके उसको रखके काटके भी डाल सकते हो आप चाहो तो कच्छे आलू को भी डाल सकते हो उसको थोड़ी दिर जादा पकारा पड़ेगा तो जैसे आपको कन्वीनिट लगए आप ऐसे यूज कर सकते हैं दोनों मैंने यहां पर आलू थे मैंने उनी को काटके डाल दिया था अब दिख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ रहा है हमारी सब्जी में और यहीं कलर हमारी मैगी को बहुत टेस्टी बनाने वाला है अब हम डालेंगे इसमें पानी अपने अकॉर्डिंग आप चाहो तो अगर सूपी रखना है तो पानी थोड़ा एक्स्टा डाल सकते हो और अगर आपको सूपी नहीं रखना है तो आप थोड़ा सा कम पानी डाले मैंने आप सूपी नहीं रखना है इसलिए मैंने थोड़ा हमारा पानी जो है वो बॉयल होना शुरू हो चुका है और इतना अच्छा इसका फ्लेवर आ रहा है इतना अच्छा फ्रेग्रेंस आ रहा है इसका अब हम डालेंगे इसमें हमारी मैगी ज्यादा छोटे पीसिस मत कीजेगा वरना वह बहुत जादा घुल जाएगा मैने सिर्फ हाफ पीस करके इसमें डाले है तो आप चाहों तो ऐसे डाल सकते हैं हाफ पीस करके अधरवाइस पूरे-पूरे पीस डालना चाहें तो आप वह भी कर सकते हैं अब आप इसको हो जाएं जैसी कि आप देख सकते हैं हमारा पानी बॉइल होना शुरू हो चुका है निहां पे अच्छे से मैगी मारी पक रही है और इसी खुश्बू बहुत ही अमीजिंग आ दिये अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे ताकि हर जगा प्रॉपर फ्लेवर आए इसका नमक में जो हमने डाले है वह अच्छे से मिक्स हो और बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आ इसका और यह देखिए हमारी मैगी जो है वह बनकर रेडी हो गई है अब जल्दी से डालते हैं इसको प्लेट में और करते हैं इसको टेस्ट सो आप इस एसपी को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे बताइए मेरी एसपी कैसी लगी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर करना तो बिल्कुल भी न भूलें